अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वो Resisted Exercise की टेक्निक के बारे में है। हम उसमें आज इफेक्ट एंड यूजेस देखेंगे Resisted Exercise के, और हम रेजिस्टेंस किस किस तरीक़ों से दी जा सकती है आज हम वो देखेंगे इस टॉपिक में। ठीक है, Resisted Exercise होता क्या है इसकी भी मैंने एक वीडियो बनाई हुई है, उसका लिंक आपको कार्ड में ऊपर शो हो रहा होगा, आप वहाँ से जाके वो वीडियो देख सकते हैं। तो हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जो हमारा पहला जो है जिस पे हमने बात करनी है वो है टेक्निक ऑफ Resisted Exercise. इसमें हमने आ, हमारे पास कुछ पॉइंट्स हैं, हम शुरू से पढ़ते हुए आ रहे हैं अपने जो active movements की सारी टाइप्स में, वो सेम पॉइंट्स इसी में भी हैं, अप्लाई होते हैं। नंबर फर्स्ट पॉइंट जो है वो है स्टार्टिंग पोजीशन। जो हमने स्टार्टिंग पोजीशन रखनी है वो ऐसी रखनी है कि पेशेंट उसमें कंफर्ट फील करे और आ, उसको उसकी जो बॉडी है वो स्टेबलाइज हो जाए, ताकि उसकी जो फुल अटेंशन है पेशेंट की वो सारी जो है वो उसकी जो रेजिस्टेंस फोर्स लगा रहे हैं उस पर ही हो। फिर दूसरा पॉइंट है the pattern of the movement. Pattern of movement में हमने ये पेशेंट को अच्छे से आना चाहिए। हम ये कैसे बताएंगे, हम जो है पैसिवली करके बता सकते हैं, physiotherapist खुद बता सकता है और पेशेंट खुद से भी ये कर सकता है। तो पैटर्न ऑफ मूवमेंट जो है वो सही से पेशेंट को आना चाहिए। थर्ड पॉइंट है स्टेबलाइजेशन। स्टेबलाइजेशन में हम क्या करते हैं कि जो बॉडी पार्ट जिस पे हमने मसल पे रेजिस्टेंस देनी है, जिस मसल पे, उसका जो बोनी पार्ट होता है, बोन जो होती है, ओरिजिन जिस पे मसल अटैच होता है, उस जगह पे अगर हम स्टेबलाइज कर दें उस जगह को, तो क्या होता है कि मसल की जो एफिशिएंसी है वो इम्प्रूव हो जाती है। इसी तरह अगर हम आ, आ, कोई हमें पता है कि आ, जो जॉइंट है, अगर शोल्डर जॉइंट पे मूवमेंट हो रही है तो वो एल्बो जॉइंट पे भी जाती है, मतलब नेबरिंग जॉइंट पे भी वो मूवमेंट हो रही होती है। तो उसको आ, कम करने के लिए हम फिक्सेशन यूज़ करते हैं। मतलब कि अगर आ, हम चाहते हैं कि सिर्फ एल्बो जॉइंट पे हो मूवमेंट, तो हम आ, जो हमारा शोल्डर जॉइंट है उस पर हम फिक्सेट कर देते हैं, मैनुअल प्रेशर के ज़रिए कर सकते हैं या फिर हम आ, किसी स्ट्रैप के ज़रिए लगा सकते हैं, उस जगह को फिक्सेट कर देंगे ताकि वो मूवमेंट सिर्फ जिधर हम चाह रहे हैं उधर ही हो। ठीक है, अब स्टेबलाइजेशन और फिक्सेशन का जो डिफरेंस है वो ये है कि स्टेबलाइजेशन में हम एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है, वो एडजस्ट हो सकता है, लेकिन फिक्सेशन में एक दफ़ा आपने फिक्सेट कर दिया तो वो फिक्सेट ही रहेगी जगह। फोर्थ हमारे पास है ट्रैक्शन। ट्रैक्शन जो होती है physiotherapy में मतलब होता है कि आपने किसी भी जगह पे अगर अप्लाई की है तो उसका मतलब कि आपने उस जॉइंट जो स्पेस है उनको आपने सेपरेट किया है। ठीक है, वो जो जॉइंट बना हुआ था उसको आपने सेपरेट किया और उसमें एक स्पेस आ गया और उस स्पेस की वजह से उस जो मूवमेंट होगी वो स्पेस में होगी। ठीक है, अब ट्रैक्शन हम देते हैं, ट्रैक्शन को हम इजी लफ्ज़ में कह सकते हैं कि स्ट्रेचिंग। ठीक है, जब आप स्ट्रेचिंग करते हो तो दो पार्ट जो होते हैं मसल या बोन वो सेपरेट हो जाते हैं। ठीक है, ताकि उसमें स्पेस हो सके, स्पेस आ सके। तो ठीक है, अब ट्रैक्शन हमने Resisted Exercise में थ्रू आउट the range हमने मेंटेन रखनी है ताकि जो मूवमेंट है वो आसानी से हो सके। ठीक है, फिर फिफ्थ पॉइंट है रेजिस्टिंग फोर्स। जो हमने रेजिस्टिंग फोर्स हम बार बार ये कहते हुए आ रहे हैं, जैसे हम रेजिस्टेंस पढ़ रहे हैं कि हमने एक तो सरफेस ऑफ the skin पे लगानी है रेजिस्टेंस फोर्स, और दूसरा कि हमने in the direction of movement लगानी है, जिस डायरेक्शन में मूवमेंट हो रही है उस डायरेक्शन में लगानी है। और हम मैनुअल प्रेशर, वेट, स्प्रिंग के ज़रिए डिफरेंट तरीकों के ज़रिए हम रेजिस्टेंस दे सकते हैं, जो कि मैं अभी आपको आगे बताऊंगी कि किन तरीकों से हम रेजिस्टेंस दे सकते हैं। फिर हमने पढ़ा था कि मैनुअल प्रेशर का जो एडवांटेज, अगर हम physiotherapist अपने हैंड से दे रहा है तो उसका एडवांटेज ये है कि वो एडजस्ट कर सकता है, ठीक है, उस रेजिस्टेंस को पावर के साथ मैच कर सकते हैं, मसल की पावर के साथ। लेकिन इसका डिसएडवांटेज ये है कि इसको मेजर नहीं किया जा सकता। लेकिन अगर हम मैकेनिकल रेजिस्टेंस की बात करें कि अगर हमने स्प्रिंग वेट के ज़रिए हम दे रहे हैं तो उसको हम मेजर कर सकते हैं, ठीक है, इसीलिए हम मैकेनिकल रेजिस्टेंस इसीलिए यूज़ करते हैं। और दूसरी इसमें ये बात भी लिखी है कि पीछे वाले टॉपिक में अगर आपने वीडियो देख वीडियो देखी है तो उसमें मैंने बताया था कि अगर मसल पावर इंक्रीज़ करनी है तो हम हाई रेजिस्टेंस देंगे, और अगर हमने इंड्योरेंस इंक्रीज़ करनी है मसल में तो हम लो रेजिस्टेंस देंगे। तो ये वाला पॉइंट आपको इस वीडियो में समझ आ जाएगा। हमारे पास अब सिक्स पॉइंट है the character of the movement. Character of movement का मतलब है कि जो मूवमेंट होनी चाहिए वो स्मूथ होनी चाहिए, कंट्रोल होनी चाहिए, पेशेंट के कंट्रोल में होनी चाहिए। दूसरी बात ये कि उसमें स्पीड जो होनी चाहिए वो थोड़ी बहुत कंसिस्टेंट होनी चाहिए, और जो कॉन्ट्रैक्शन हो रही है वो ऑप्टिमम रेट पे हो, मतलब कि अगर हम जितनी रेजिस्टेंस दे रहे हैं उतनी ही कॉन्ट्रैक्शन हो, ये ना हो कि कम ज़्यादा हो रही हो, ठीक है। अगर ऐसा होगा तो मसल के टीयर होने का भी आ, मसला हो सकता है, ठीक है। और आ, फिर आ, हमारे पास सेवन पॉइंट है रिपीटिशन। रिपीटिशन में हमने आ, ये बात पढ़ी थी कि रिपीटिशन में आ, जो डिपेंड कर रही होती है तीन चीज़ों पर डिपेंड कर रही होती है। एक तो पेशेंट की डिज़ायरेबिलिटी पे, दूसरा कि कि मस पेशेंट की मसल की कंडीशन क्या है, तीसरा कि कुछ डिजीज़ में कॉन्ट्राइंडिकेशन होती है, ठीक है। और थर्ड ये था कि हम आ, जो मसल हैं वो फटीग तो नहीं हो रहे, तो इन कंडीशन को देखते हम रिपीटिशन जो होती हैं वो हम बताते हैं कि आपने इतनी रिपीटिशन करनी है और इतनी नहीं करनी, ठीक है। एट जो हमारे पास है, इसके बाद एक पॉइंट था थम्स थम्स प्रोसीजर का, ठीक है। अब जब हम रिपीटेशन कर रहे होते हैं तो हम उन चीज़ों का ख्याल रखते हैं, उसमें हम एडवाइस नहीं करते कि आप थंब प्रोसीजर करें। थंब प्रोसीजर वही होता है low resistance high repetition exercise और high resistance low repetition exercise. ये जो ये पैराग्राफ है ये मैंने आपको पिछली वीडियो में पढ़ा दिया था, आप वहाँ से जाके वो वीडियो देख सकते हो। तो हम पहले पेशेंट की कंडीशन देखते हैं, उसके बाद हम थम्स रूल अप्लाई करते हैं। ये नहीं कि हम अपनी मर्ज़ी से थंब रूल अप्लाई कर दें, ये नहीं होता। हम पहले पेशेंट की कंडीशन देखते हैं। एट पॉइंट जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट है cooperation of the patient. Patient की जो कॉपरेशन है वो ज़्यादा अहमियत रखती है, ठीक है। अब पेशेंट का इंटरेस्ट है उसमें और जितना पेशेंट एफर्ट लगा रहा है वो मायने रखती है। तो इस तरह से हम पेशेंट में इंटरेस्ट लाने के लिए हम क्या करते हैं कि हम उसको इंकरेज करते हैं, वर्बल इंकरेजमेंट करते हैं, कंपटीशन के थ्रू उसको इंटरेस्ट उसका लेकर आते हैं और रेजिस्टेंस फोर्स लगाते हैं, उसकी प्रोग्रेस को मेजर करवाते हैं ताकि उसको पता चले वो कितना उसके हमें बेहतरी आ रही है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ये हमारे पास कुछ टेक्निक्स थी। अब हम देख लेते हैं effect and uses of resisted exercise, ठीक है। Effect and uses of resisted exercise में आप अगर हेडिंग्स बना लोगे तो आपको आसानी से याद हो जाएगा। इसमें दो इफेक्ट्स हैं और दो यूजेस हैं, ठीक है। पहले जो दो हैं वो यूजेस है, the to increase in muscle power and endurance है। हम शुरू से ही पढ़ते आ रहे हैं Resisted Exercise जो होती है वो मसल पावर और इंड्योरेंस को इंक्रीज करने के लिए होती है, ठीक है। ये एक यूज़ है Resisted Exercise का। दूसरा पॉइंट है the blood flow to the working muscle increase, ठीक है। जैसे जैसे आप मसल को कॉन्ट्रैक्ट करते हो, जहाँ आप रेजिस्टेंस अप्लाई करते हो वहाँ मसल कॉन्ट्रैक्ट हो रहा होता है। जब मसल कॉन्ट्रैक्ट होगा तो वहाँ पे क्या होगा, ब्लड फ्लो अच्छी हो जाएगी। जब ब्लड फ्लो अच्छी होगी तो उस मसल को ऑक्सीजन मिलेगी, न्यूट्रिएंट्स मिलेंगे और वहाँ से मेटालिक वेस्ट जो है वो रिमूव हो जाएंगे, तो इसीलिए वहाँ पे ब्लड फ्लो अच्छी हो जाएगी, ठीक है। अब थर्ड थर्ड पॉइंट जो इसका अफेक्ट है कि थोड़ा बहुत राइज हो सकता है ब्लड प्रेशर में। जब आप एक्सरसाइज करते हो उसके बाद आपका जो ब्लड प्रेशर है वो राइज हो जाता है, ठीक है, क्योंकि आपका हार्ट रेट ज़्यादा हो गया, उसकी वजह से जो ब्लड है वो ज़्यादा पंप हो रहा है, इससे ब्लड प्रेशर राइज हो सकता है। लेकिन कुछ होता है कि मेंटली भी पेशेंट में क्या होता है कि ये ब्लड प्रेशर वैसे ही राइज हो जाता है, ठीक है। ये you affect है Resisted Exercise का। फोर है कि हीट प्रोड्यूस होती है। Resisted Exercise जब हम करते हैं तो हीट प्रोड्यूस होती है और ब्रेन के जो हमारे पास ब्रेन सेंटर्स हैं उधर जाके वो स्टिमुलस जो हीट का होता है वो वहाँ जाके एक रिस्पॉन्स प्रोड्यूस करता है। उस रिस्पॉन्स के ज़रिए क्या होता है कि वेजोडाइलेशन हो जाती है स्किन में, जो वेसल्स स्किन में हो उनमें वेजोडाइलेशन हो जाती है, ठीक है, वहाँ से स्वेटिंग स्टार्ट हो जाती है। उसको कंपनसेट करने के लिए हमारे पास जो मसल के करीब वेसल्स होती हैं वहाँ पे वेजो कंस्ट्रिक्शन शुरू हो जाती है, ठीक है, वहाँ पे ब्लड फ्लो ज़्यादा होना शुरू हो जाता है, ठीक है। तो ये कंपनसेटरी मैकेनिज्म ऑन हो जाता है। ये हमारे पास इफेक्ट एंड यूजेस थे Resisted Exercise के। अब हम देख लेते हैं किस किस तरीकों से हम रेजिस्टेंस दे सकते हैं। पहले हम दे सकते हैं resistance by gravity and friction, ठीक है। ग्रेविटी भी रेजिस्टेंस अप्लाई कर रही होती है, जैसे कि अगर मैं अपना हाथ अपवर्ड मूव करूं तो मेरा जो ग्रेविटी है वो उसको डाउनवर्ड डाउनवर्ड डायरेक्शन में इसको अपनी तरफ लेकर आएगी, लेकिन मैं अपना हाथ ऊपर लेकर आऊँगी तो क्या होगा कि मैं ग्रेविटी के अगेंस्ट काम कर रही हूँ, ग्रेविटी रेजिस्टेंस लगा रही है। इसी तरह फ्रिक्शन भी रेजिस्टेंस लगाती है, ठीक है। पहले ये दोनों पॉइंट है। दूसरा पॉइंट है रेजिस्टेंस बाय physiotherapist. हम ये पढ़ते आ रहे हैं कि physiotherapist भी रेजिस्टेंस लगा सकते हैं, ठीक है। अब physiotherapist हमने पढ़ा है कि कैसे लगाएगा, सरफेस ऑफ स्किन पे अपना पेशेंट का हाथ रखेगा, in the direction of movement जो है वो लगाएगा। लेकिन इसमें एक और ये पॉइंट है कि अगर पेशेंट physiotherapist का जो स्टैंड है या पोस्चर है, खड़े होने का तरीका है, वो जो है वो in the line of the movement हो। जैसे कि आप इस पिक्चर में देख लो, ये कुछ पिक्चर्स हैं यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, ये फॉरवर्ड प्रेशर में देख लो कि अब मूवमेंट इसने इधर लगानी है, लाइन ऑफ मूवमेंट इधर है, तो उसका जो सारा वेट है, पोस्चर है, वो इस तरफ है लाइन ऑफ मूवमेंट में। इसी तरह अगर पुल और उसने कंटूर प्रेशर लगाना है तो उसका लाइन ऑफ मूवमेंट के पैरेलल है सारा पोस्चर, इस तरह डाउनवर्ड प्रेशर में। सो इसमें एक पॉइंट ये है कि लाइन ऑफ मूवमेंट के पैरेलल होना चाहिए physiotherapist का सारा स्टैंड, ठीक है। और फिर दूसरा तीसरा पॉइंट है रेजिस्टेंस बाय the patient, ठीक है। अब पेशेंट भी रेजिस्टेंस अप्लाई कर सकता है। वो कैसे लगा कर सकता है कि जो उसका साउंड लिम्ब है, जो उसका साउंड लिम्ब का मतलब है कि सही वाला जो लिम्ब है जिसमें कोई मसला नहीं है, उसके थ्रू वो अपने जो जिसमें मसला है जिस लिम्ब में, उसके थ्रू उस पर वो अपना रेजिस्टेंस अप्लाई करेगा और उसको क्या होगा और वो उसके अगेंस्ट मूव करेगा। जैसे कि आप इसमें देख लो, अगर पेशेंट ने सिटिंग पोजीशन में उसने क्वाड्रिसेप रेजिस्टेंस देनी है, मतलब कि अगर इसने नी को एक्सटेंड करना है और उसका जो राइट लिम्ब है या लेग है वो उसका मसला है, तो वो लेफ्ट लेग को आ, के एंकल को राइट एंकल के क्रॉस करेगा और, और उसको रोकने की कोशिश करेगा जो हमारा राइट लेग है, ठीक है। अब राइट लेग जो है वो ऊपर की तरफ मूव करेगा, लेकिन जो हमारा दूसरा पावर रेजिस्टेंस अप्लाई कर रहा है तो उसको डाउनवर्ड करेगा। तो इस तरह भी पेशेंट जो है खुद से भी रेजिस्टेंस अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा ये कि आप प्रेसअप के ज़रिए भी कर सकते हो, मतलब आप दूसरा बॉडी वेट के, अब पेशेंट अपना बॉडी वेट के ज़रिए भी रेजिस्टेंस अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि ये प्रेसअप्स हम करते हैं, प्लैंक्स करते हैं, तो इस तरीके से भी पेशेंट अपना बॉडी वेट के ज़रिए भी रेजिस्टेंस अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा ये कि इस ये जो हम बॉडी वेट के ज़रिए रेजिस्टेंस अप्लाई करते हैं पेशेंट, तो उसमें ज़्यादा रेजिस्टेंस लग रही होती है क्योंकि वो सारा बॉडी वेट जो होता है वो वो यूटिलाइज हो रहा होता है उसका, ठीक है। दूसरा बात दूसरी बात इसमें हमने ये पढ़ी है कि जो ये रेजिस्टेंस है ये हम इस रेजिस्टेंस को मेजर नहीं कर सकते, ठीक है। अगर पेशेंट खुद से भी लगा रहे हैं या physiotherapist लगा रहे हैं तो उसको हम मेजर नहीं कर सकते, ये इसका डिसएडवांटेज है। लेकिन हमें इसको इसलिए केयरफुल इंस्ट्रक्शंस देनी चाहिए पेशेंट को, ठीक है, जब हम रेजिस्टेंस बाय पेशेंट यूज़ कर रहे हो, ठीक है। अब फोर्थ पॉइंट है रेजिस्टेंस बाय वेट। वेट के ज़रिए भी हम रेजिस्टेंस दे सकते हैं। हमारे पास डिफरेंट वेट्स होते हैं, सैंड बैग्स होते हैं। सैंड बैग्स मतलब थैलियों में हम रेत डाल देते हैं तो वो सैंड बैग सा बन जाता है, उसको हम पाँव के एंकल्स के करीब बांध देते हैं। दूसरा होता है कि हम मेटल वेट्स होते हैं वो हाथों में दे दे देते हैं। और फिर दूसरा तीसरा ये कि हम मेटालिक बॉल्स दे सकते हैं कि वो थ्रो करें, ठीक है। और इसमें ये पॉइंट है कि जब जो जो भी हम दें वेट्स दें वो होने चाहिए in the direction of gravity, ठीक है, वो एक्ट कर रहे हैं in the direction of gravity. जैसे फॉर एग्जांपल अगर हमने इस पेशेंट को दिया है मेटल, ठीक है, मेटल वेट दिया है, ठीक है, तो हम इसका जो वेट है वो डाउनवर्ड एक्ट कर रहा है in the direction of gravity, लेकिन जो पेशेंट का हैंड है वो अपवर्ड मूव कर रहा है। इसी तरह अगर हम सैंड बैग पेशेंट के एंकल पे लगाते हैं तो क्या है कि इसका जो वेट है वो डाउनवर्ड एक्ट कर रहा है, लेकिन जो पेशेंट है अपना फुट ऊपर की तरफ कर रहा है, तो वेट जो है वो in the direction of gravity लगा रहा है। अगर हम मेटालिक बॉल दे देते हैं पेशेंट को तो मेटालिक बॉल जो है वो नीचे की तरफ एक्ट कर रही है उसकी डायरेक्शन, लेकिन जो पेशेंट है उसको ऊपर की तरफ थ्रो कर रहा है, तो ये भी एक रेजिस्टेंस एक्सरसाइज है बाय the weight, ठीक है। अब हम फिफ्थ पॉइंट देख ले, लेते हैं, resistance by weight and pulley circuit. इसमें हम क्या करते हैं कि पुली सर्किट के साथ वेट अटैच कर देते हैं, ठीक है, रोप्स के साथ वेट अटैच कर देते हैं ताकि मूवमेंट जो है आसानी से हो हो सके। तो जैसे कि आपको पता है कि पुली एक मशीन है, तो पुली के ज़रिए अगर हम आ, आ, करेंगे रेजिस्टेंस तो आसानी से मूवमेंट हो जाएगी और मसल को कम फोर्स लगाना पड़ेगी, ठीक है। इसमें एक पॉइंट था कि अगर हम अगर ग्रेविटी को हमने एलिमिनेट करना है, अगर ठीक है, जैसे कोई वीक मसल है हमारे पास, पेशेंट किसी कोई भी पेशेंट आया है उसका वीक मसल है वो, तो क्या है वो ग्रेविटी के अगेंस्ट उसके मसल्स काम नहीं करेंगे क्योंकि उसके वीक मसल्स वीक है। तो हम क्या कर सकते हैं, ग्रेविटी को काउंटर बैलेंस किस तरह से कर सकते हैं, बिल्कुल एलिमिनेट कैसे कर सकते हैं कि हम हॉरिजॉन्टल सरफेस पे उसको आ, उसकी जो लिम्ब है या उस हॉरिजॉन्टल सरफेस में मूवमेंट करवाएं, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर एक पेशेंट है वो सिटिंग में आ, आ, कर रहा है, नी एक्सटेंशन कर रहा है, ठीक है। अब सिटिंग पोजीशन में उन्होंने नी एक्सटेंशन एक्सटेंशन करनी है, लेकिन जो ग्रेविटी जो रेजिस्टेंस लगा रही है ग्रेविटी वो फाइव के जी है, ठीक है, और उसके जो मसल्स हैं वो बहुत वीक हैं पेशेंट के, तो वो अपनी नी को एक्सटेंड नहीं कर पा रहा। लेकिन अगर हम वही पोजीशन चीज़ साइड लाइन में करवाएं और जो पेशेंट का लिम्ब हो वो हॉरिजॉन्टली हो, तो क्या होगा कि जो वेट है रेजिस्टेंस का वो कम हो जाएगा, रेजिस्ट ग्रेविटी जो है ग्रेविटी जो है उसकी जो रेजिस्टेंस है वो कम हो जाएगी। पहले सपोज फाइव के जी थी तो अब फोर के जी हो जाएगी और जो पेशेंट है वो आराम से वो मूवमेंट कर लेगा, ठीक है। तो ये पॉइंट था इसमें। अब हम इसमें एक और पॉइंट है कि आप जब भी आप पुली लगा रहे हो, पुली के थ्रू रेजिस्टेंस दे रहे हो, तो जैसे कि यहाँ पे आप देख लो इस तरह से अगर हम दे रहे हैं तो यहाँ पे एक आर सा एक स्टॉप है, यहाँ पे हम रिलैक्सेशन टाइम के लिए हम ये एक स्टॉपर लगा देते हैं, यहाँ पे नोट बांध देते हैं ताकि जो ये वेट यहाँ से, ये जो रोप है यहाँ से गुजर ना सके। अगर हम ये नहीं लगाएंगे तो पेशेंट को रिलैक्सेशन टाइम नहीं मिलेगा, वो जो रोप है वो ऊपर नीचे होती रहेगी, ठीक है। तो इसको लगाना ज़रूरी है। और दूसरा हम किस तरीके से रिलैक्सेशन रिलैक्सेशन टाइम दे सकते हैं कि at the end of the movement हम वेट लगा दें। जब हम वेट लगा देंगे तो मूवमेंट खुद ब खुद स्टॉप हो जाएगी, ठीक है। अब हम देख लेते हैं कि ये जो ये वाली जो resistance by weight and pulley circuit है, ये साइकोलॉजिकल अगर हम इसको देखें साइकोलॉजिकल पेशेंट के लिए बहुत अच्छी है, क्योंकि पेशेंट जो होता है वो खुद से ऑब्जर्व कर रहा होता है वो कितना वेट ऊपर कर रहा है, वो कितना नीचे कर रहा है, कितना उसके अंदर बेहतरी हुई है। तो ये एक पेशेंट के लिए बहुत अच्छा है, इससे वो अपने प्रोग्रेस को नोट डाउन कर सकता है, ठीक है। अब हम सिक्स देख लेते हैं, resistance by springs and other elastic substance. हम रेजिस्टेंस स्प्रिंग के ज़रिए भी दे सकते हैं और इलास्टिक सब्सटेंस जो होती हैं उनके ज़रिए भी दे सकते हैं। लेकिन अगर हम स्प्रिंग के ज़रिए रेजिस्टेंस दे रहे हैं तो जैसे कि आपको पता है कि हम जितना उसको स्ट्रेच करेंगे उतना ही वो रिकॉइल होके दोबारा अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे जाएगा, उतनी ही ज़ोर से, ठीक है। स्ट्रेचिंग इंक्रीज करेंगे उतनी ही रेजिस्टेंस इंक्रीज होगी, ठीक है। अब क्या होगा कि ये ये कन्वीनियंट तो है कि हमसे स्प्रिंग आसानी से मिल जाते हैं और हम स्प्रिंग्स के ज़रिए रेजिस्टेंस दे सकते हैं, लेकिन क्या ये क्रूड मेथड है, क्योंकि इसमें जब जब हम इसको स्ट्रेच करते हैं, जब पेशेंट इसको अपनी तरफ खींचता है तो ये वापस जब जाते हैं तो बड़ा ज़ोर से लगा के ये वापस जाते हैं, तो इस तरह ये एक क्रूड मेथड है, बड़ी उन पर फोर्स लगती है, ठीक है। तो इसीलिए इसको थोड़ा हम कहते हैं कि इस एहतियात से यूज़ करना चाहिए। दूसरा कि इलास्टिक सब्सटेंस के के ज़रिए भी हम रेजिस्टेंस दे सकते हैं। बहुत सारे सब्सटेंस जैसे कि हमने सोर्बो रबर के बारे में पढ़ा था और हमारे पास रबर बॉल्स होती हैं, ठीक है, रबर स्पॉन्जीज होती हैं जो कि हम पेशेंट के हैंड में दे देते हैं ताकि उनकी ग्रिप अच्छी हो जाए। तो उनको हम उनसे कहते हैं कि इस पर प्रेशर लगाओ, उनको स्क्वीज़ करो, ठीक है। वो प्रेशर लगाते हैं और उसके अगेंस्ट वो आ, काम कर रहे होते हैं क्योंकि वो स्पॉन्जीज और जो सोर्बो रबर है वो रेजिस्टेंस अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। अब हम देख लेते हैं resistance by substance which are malleable. Malleable मतलब कि जो चीज़ अपनी शेप चेंज कर ले विदाउट एंड ब्रेक डाउन, ठीक है। जैसे कि अब क्ले है, प्लास्टिसिन है, आपने देखा होगा, वेट सैंड है, ठीक है, कुछ वैक्स होती हैं वो अपनी शेप चेंज कर लेती हैं। इस तरह की जो सब्सटेंस होते हैं वो भी रेजिस्टेंस अप्लाई रेजिस्टेंस अप्लाई करते हैं और ये स्ट्रेंथनिंग और मोबिलाइजेशन मोबिलाइजिंग ऑफ the hand के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं, ठीक है। फिर रेजिस्टेंस बाय water, water के ज़रिए भी हम रेजिस्टेंस दे सकते हैं। वो कैसे दे सकते हैं कि जितना रेजिस्टेंस अगर वाटर की इंक्रीज़ हो रही है तो वो इंक्रीज़ हो रही है विद the speed के दो चीज़ों के साथ हो रही है, ठीक है। एक तो स्पीड के साथ, जितनी ज़्यादा स्पीड होगी उतनी रेजिस्टेंस भी होगी और surface area of the part move, जो हमने पार्ट मूव किया है उसका जो सरफेस एरिया उस पर भी डिपेंड कर रही है जो रेजिस्टेंस बाय वाटर है, ठीक है। और इस तरह और दूसरा इसमें एक पॉइंट लिखा था कि अगर हम बॉडी जो है वाटर में या किसी भी पूल में, टैंक में अगर स्ट्रेट वर्टिकल खड़ी है तो उसमें वो क्यों है, क्योंकि ऊपर एक वाटर की सरफेस पे एक फोर्स लग रही होती है, बायोन्सी ऑफ फोर्स, और नीचे से एक फोर्स लग रही होती है, तो वो दोनों आपस में कैंसिल आउट हो जाती हैं और पेशेंट की जो मूवमेंट होती है वो स्टेबल हो जाती है। ये हमारे पास आज का टॉपिक था। इसमें से कोई भी आपको सवाल पूछना हो तो आप कमेंट सेक्शन में से पूछ सकते हैं। Thank you so much.